So hello my dear student friends, ये वीडियो उन बच्चों के लिए जो लोग कॉर्पोरेट अकाउंटिंग को लेके बहुत ही वरीड है कि मेरे पास तो सिर्फ एक महीना है, मैं इतना बड़ा सिलेबस को कैसे कंप्लीट करूं, how can I finish my syllabus within a very less period of time. तो भैया इतना बड़ा चैप्टर, इतना सारा चैप्टर इसे कैसे कंप्लीट करूं? तो my dear student friends, मैं आपको यहाँ पर कुछ ऑर्डर्स में चैप्टर्स का नाम बता रहा हूं, उसी ऑर्डर में आप प्रिपेयर कर सकते हो अगर आप मेरे बातों को मानते हो तो। अदरवाइज आपको जैसा अच्छा लगे आप प्रिपेयर करिए। As a teacher what I pray कि आप अच्छे से पास हो जाओ, यही मेरा दुआ है। मैटर नहीं करता है कि आप मेरे पास ट्यूशन पढ़ते हो या कहीं पढ़ते हो, वो कोई मैटर नहीं करता है। ठीक है बाबू, चलिए सारे बच्चों के लिए वीडियो बाबा शेयर कर देना सारे ग्रुप्स में, स्कूल कॉलेज, स्कूल में तो नहीं कॉलेज में, ठीक है। चलो आप स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहले I personally suggest, देखो सबसे पहला चैप्टर है कॉर्पोरेट अकाउंटिंग का issue of share. But issue of share से मत स्टार्ट करिएगा, ये सब वो चैप्टर्स है ना हम लोग पढ़ाते हैं तो सबसे पहले इशू ऑफ शेयर ही पढ़ाते हैं। But we suggest the students not to start with the issue of share, because issue of share में अगर आप स्टार्ट करोगे ना तो इशू ऑफ शेयर का गहराई में ही आपका पूरा दिन चला जाएगा। इशू ऑफ शेयर को लास्ट में करिएगा, उसका जितना सम्स करिएगा उतना ही कम है। देखोगे फिर एक तो सम्स थोड़ा सा नया आ गया, इसलिए इशू ऑफ शेयर को करिएगा लास्ट में करिएगा, ठीक है। सबसे पहले करिएगा बोनस शेयर, फिर करिएगा अंडर राइटिंग, फिर करिएगा रिडेम्पशन ऑफ प्रीफरेंस शेयर, फिर करिएगा वैल्यूएशन ऑफ गुडविल या फिर valuation of shares. Redemption of preference share करिएगा या फिर बाईबैक करिएगा, दोनों में से एक तो करिएगा। वैल्यूएशन ऑफ गुडविल करिएगा पहले या वैल्यूएशन ऑफ शेयर करिएगा। इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन उसके बाद करना, उसके बाद फाइनल अकाउंट करिएगा और फाइनल अकाउंट के बाद रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर करिएगा और उसके बाद इश्यू ऑफ शेयर करिएगा। Again I am repeating guys, मेरे स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा चैट जो मैंने अपने ग्रुप्स में भेजा है। पहले बोनस शेयर कर लेने का है, फिर अंडर राइटिंग कर लेने का है, फिर रिडेम्पशन ऑफ प्रीफरेंस शेयर और बाईबैक, because दोनों में से ऑप्शन रहेगा, तो दोनों में से कोई एक को अच्छे से करो और एक चैप्टर को कैजुअली करो, ठीक है, जो आपको अच्छा लगे। Valuation of goodwill, valuation of share दोनों एक जैसा ही है, दोनों में से जो आपको ज़्यादा ईजी लगे उसको एक तो को अच्छे से कर लीजिए, एक तो को कैजुअली करिए। इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन कर लीजिए, उसके बाद final account again repeating by redemption of debenture compulsory है, दस मार्क्स का आएगा ही आएगा, कोई वो ऑप्शन नहीं है। और इशू ऑफ शेयर्स आएगा ही आएगा, लेकिन इसको लास्ट में करेंगे, ठीक है। अच्छा, ऑप्शनल चैप्टर कौन कौन सा है? बाईबैक और बाईबैक ऑप्शन में रहेगा प्रीफरेंस शेयर के साथ, ईसॉप, इशू ऑफ शेयर और बोनस शेयर और अंडर राइटिंग, ये चारों में से कोई दो क्वेश्चन आपके पेपर में रहेंगे, और अमलगमेशन इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन के साथ ऑप्शन में रहेगा। तो जो ऑप्शनल चैप्टर है उसको आप थोड़ा देर लास्ट में थोड़ा बहुत करके देख करके चले आना, बट जो मेन चैप्टर है उसको पहले कर लीजिए, ठीक है बाबू। I hope आप समझ गए होंगे। वीडियो शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सुनिए, अगर आप अभी भी कहीं भी क्लासेस नहीं कर रहे हो तो you can join our classes also if you are feeling comfortable. Thank you so much.